Hello friends, welcome to ssc coaching center. दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके लिए रीजनिंग के वही क्वेश्चन लेकर के आया हूं जो परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। अब यहां पे पहला प्रश्न रीजनिंग का जो है नंबर सीरीज का है। अब बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज्ड रहते हैं। क्यों कंफ्यूज रहते हैं मैं बता देता हूं कि पहले बड़ी संख्या फिर छोटी संख्या फिर बड़ी संख्या फिर छोटी संख्या। अब इनको करने के आपने एक तरीका यह सीखा होगा कि जब बड़ी संख्या छोटी संख्या बड़ी संख्या छोटी संख्या रहे तो आप एक संख्या को छोड़ करके रिलेशन बनाइए। सीखा होगा जरूर कहीं ना कहीं, हो सकता है मेरे चैनल पर ही सीखा हो, हो सकता है कहीं और सीखा हो, ठीक है। लेकिन मैं यहां पे जो आपको सिखाना चाह रहा हूं उसे ध्यान से सीखिए। ये 23 है और ये 5 है, ठीक है। 23, 5, 53, 8 जो मैं रिलेशन बना रहा हूं वो ध्यान से देखिएगा। अगर मैं इस दोनों संख्या को आपस में जोड़ देता हूं, 2 और 3 को अगर मैं आपस में जोड़ देता हूं, 2 और 3 5 मिल जाएगा मुझे ये अगली संख्या। बिल्कुल सेम लॉजिक अगर मैं आगे करता हूं, 5 और 3 को आपस में जोड़ देता हूं तो 5 और 3 मुझे 8 मिल जाएगा अगली संख्या। अगर सेम तरीका मैं यहां लगा देता हूं, 4 और 3 को आपस में जोड़ देता हूं तो मुझे 7 मिल जाएगा अगली संख्या। और सेम लॉजिक अगर मैंने यहां लगा दिया, 3 और 4 को आपस में जोड़ दिया तो मुझे 7 मिल जाएगा अगली संख्या। कोई बच्चा ऐसा है जिसकी समझ में नहीं आया हो? पहला ऑप्शन किस किस ने टिक कर दिया? सही जवाब पहला ही ऑप्शन है। और जो बच्चे इस तरीके से सोचते हैं कि जब बड़ी संख्या छोटी संख्या बड़ी संख्या छोटी संख्या जब रहे तो एक संख्या को छोड़ के रिलेशन बनाइए। अब यहां पे तो बनेगा नहीं, एक संख्या को छोड़ के देखो 23 है, 53 है, 43 है, बन जाएगा क्या? नहीं बनेगा। फिर क्या करोगे आप? तो इस तरीके से भी आप जरूर सोचें क्वेश्चन के बारे में, हो सकता है इस तरीके से तो नहीं दिया। बात मेरी समझ में आ गई? चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है 520, 738, 222 क्वेश्चन मार्क। क्या बढ़िया सवाल दिया गया है। ऐसा सवाल बच्चे वहां तक सोचें भी नहीं, ऐसा सवाल। चलिए अगर 520 की मैं बात करूं तो ये 520 क्या है? 520 की अगर हम बात करें तो ये 8 का क्यूब प्लस 8, समझना, 8 का क्यूब प्लस 8 दे रखा है, 8 का क्यूब प्लस 8, क्योंकि 8 का क्यूब अगर आप करेंगे तो ये 512 होता है और प्लस उसमें आप 8 कर देंगे, 512 में 8 जोड़ देंगे तो 520 हो जाएगा, है कि नहीं? सेम लॉजिक यहां पे लगाना। अगर आप 9 का क्यूब करते हैं और प्लस उसमें आप 9 को ही कर देंगे तो 9 का क्यूब आप करेंगे सात सौ उनतीस होता है और उसमें आप 9 को ही जोड़ देंगे तो 738 हो जाएगा। अब यहां देखिए किस संख्या के क्यूब के पास है। अगर आप 6 का क्यूब करते हैं और उसमें 6 को ही जोड़ देंगे तो 6 का क्यूब कितना, 216, और उसमें आपने जोड़ दिया 6 को ही तो ये आपको 222 मिल जाएगा।
अब यहां पे किस संख्या का हम क्यूब करें? यहां देखो आठ के बाद नौ का किया तो छह के बाद सात का करेंगे। क्लियर? तो सात का क्यूब करेंगे और प्लस सात को ही जोड़ देंगे। सात का क्यूब होता है तीन सौ तैतालीस, प्लस कर देंगे सात को ही तो ये हो जाएगा हमारा तीन सौ पचास। तीन सौ पचास यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। क्लियर हो गया ना सभी को? चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, और इस प्रश्न के बारे में अगर बात करी जाए तो बहुत ही लाजवाब प्रश्न है। मैं आपसे कहूंगा कि इस प्रश्न के आगे आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जरूर लिख लें, ताकि आपको मालूम हो जाए कि इस तरीके का प्रश्न जब एग्जाम में आए तो उसे कैसे सॉल्व किया जाता है। अगर मैं ऐसे सॉल्व करूं तो x का मान फाइंड करूंगा, और ऐसे सॉल्व करूं तब भी मैं x का मान ही फाइंड करूंगा। हिंट हमारे पास यह रहता है कि जिस तरफ बड़ी संख्या रहे हम पहले प्रश्न को उस तरफ सॉल्व करें। अगर मैं ऐसे देखूं तो बड़ी संख्या तैंतीस है मेरी, इधर उनतीस है, तो ऐसे ही मैं प्रश्न को सॉल्व करने के बारे में सोच सकता हूं। तो आठ और सत्रह का मैं क्या करूं कि मुझे तैंतीस मिल जाए। ठीक है कि आठ और सत्रह से तैंतीस कैसे आया, बारह और पांच से उनतीस कैसे आया, बिल्कुल दस और तेरह से मुझे वही संख्या मिल जाएगी। चलो अगर मैं इन दोनों संख्याओं को जोड़ देता हूं, आठ को और सत्रह को, आठ को और सत्रह को अगर मैं जोड़ूंगा तो कितना मिलेगा भाई? आठ को सत्रह को अगर मैं जोड़ूंगा तो मुझे पच्चीस मिलेगा, तैंतीस तो नहीं मिला। अगर इस आठ को मैं एक और बार जोड़ दूं तो मुझे तैंतीस मिल जाएगा, इस पहली संख्या को एक और बार जोड़ने से। क्या यह लॉजिक यहां पे भी लग रहा है? पहले इन दोनों को जोड़ो, बारह और पांच सत्रह, और इस पहले वाली संख्या को, पहले वाली संख्या को फिर से जोड़ो, जैसे यहां पहले वाली को फिर से जोड़ा ना, इसको भी फिर से जोड़ो। सत्रह में अगर मैं बारह जोड़ूं तो मुझे उनतीस मिल जाएगा और उनतीस ही मेरा दिया गया, यानी कि लॉजिक बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम लॉजिक यहां पे भी लगना चाहिए। दस और तेरह को अगर मैं जोड़ूंगा तो तेईस हो जाएगा, और पहले वाली संख्या को मैं फिर से जोड़ूंगा दस को, तो तेईस में दस जोड़ूंगा तो तैंतीस मिल जाएगा, और तैंतीस मेरा डी ऑप्शन में दिया गया। यह प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। क्लियर होगी ना बात? चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है आपका, सवाल को जब आप देखेंगे तो ये पिचानवे है और ये एक सौ पांच, ये 89 यहां पे क्या आएगा? अब यहां पे अगर मैं थोड़ा सा अपना माइंड का इस्तेमाल करूं तो मैं ये कह सकता हूं आपसे कि ये मेरा, यहां पे अगर मैं ध्यान से दूं तो मुझे इतना जरूर मालूम है कि ये मेरा बीच में सौ होगा, होगा कि नहीं? सौ से ये कितना है, पांच अधिक है, और सौ से ये कितना, पांच कम है। अगर मैं थोड़ा सा भी ध्यान लगा देता हूं तो मुझे ये मालूम हो जाएगा कि यहां बीच में सौ रखता हूं तो ये सौ से पांच अधिक है और ये सौ कम, सौ से पांच कम है। बिल्कुल ऐसे ही अगर मैं यहां पे भी सौ रखता हूं तो मुझे ये मालूम हो जाएगा ये सौ से कितना कम है, ग्यारह कम है।
तो ये सौ से कितना ज्यादा होगा? ग्यारह ज्यादा होगा। तो सौ में अगर मैं ग्यारह जोड़ दूंगा तो एक सौ ग्यारह हो जाएगा और एक सौ ग्यारह मेरा सी ऑप्शन में सही जवाब मिल गया। अब दूसरे तरीके से भी आप इसको सोच सकते हैं कि पिचानवे और 105 को अगर हम ऐड करेंगे तो 200 मिल जाएगा, और यहां पे 200 बनाने के लिए 89 में आप 111 जोड़ेंगे तब भी 200 मिल जाएगा। इस तरीके से, वरना सटीक तरीका यह है आपका। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है एक सौ सड़सठ तैतालीस दो सौ पैंतालीस क्वेश्चन मार्क। अगर आप मेरी बात मान के इस क्वेश्चन के आगे भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा लेते हैं तो आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। चाहो तो आप इस क्वेश्चन को खुद से करके देख लीजिए, आपको मालूम हो जाएगा प्रश्न का लेवल क्या है। अगर आप प्रश्न को खुद से करके देखेंगे तो मालूम होगा। ठीक है, देखिए एक सौ सड़सठ से तैंतालीस कैसे बनेगा, मैं तो आपको बता दूंगा, 20 सेकंड 10 सेकंड में करा दूंगा, आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन जब खुद से आप करते हो तब आपको मालूम होता है कि वाकई में लेवल का क्वेश्चन है। 167 से 43 बनाना है। अगर मैं क्या करूं, मेरे पास ये जो वन है ना, मैंने वन लिख लिया, ये सिक्स है मैंने सिक्स लिख लिया, ये सेवन है ये सेवन लिख लिया। मुझे करना क्या है कि बाद वाली दोनों संख्याओं का तो मल्टीप्लाई करना है और पहले वाली संख्या को जोड़ना है। तो बोर्ड मास के अकॉर्डिंग आप पहले मल्टीप्लाई करोगे, छह का मल्टीप्लाई सात से करोगे बयालीस, और इसमें क्या करना है, जोड़ना कितना है, ये एक, तो आपका तैतालीस हो जाएगा, यानी कि फोर्टी थ्री। अब सेम लॉजिक लगेगा, दो है आपके पास, चार भी है और पांच भी। जैसे बाद वाली संख्या का मल्टीप्लाई किया था ना, सेम मल्टीप्लाई कर दो यहां पे, पहले वाली संख्या को जोड़ दो। तो पहले वाली संख्या तो ऐसी ही रहेगी, बाद वाली का मल्टीप्लाई चार पच्चीस बीस। अब बीस में दो जोड़ देंगे तो आपको बाईस मिल जाएगा। यानी कि यहां पे अकॉर्डिंग टू हमारा जो रिलेशन हमने बनाया है उसके अनुसार तो बाईस आना चाहिए, और बाईस हमारा बी ऑप्शन में दिया गया है, इसका मतलब यही सही जवाब है। समझ में आ गया ना? चलो अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, चार का रिलेशन बारह से है तो पांच का रिलेशन फिर किस संख्या से है? करने के तरीके अलग अलग। अगर आप चार का मल्टीप्लाई तीन से करोगे तो बारह, पांच का मल्टीप्लाई तीन से करोगे तो पंद्रह, पंद्रह ऑप्शन में नहीं है, कोई बात नहीं। अगर आप चार का मल्टीप्लाई कितने से कर रहे हो, तीन से कर रहे हो, चार त्रिक का बारह, यानी कि चार का जो आपने मल्टीप्लाई किया है एक कम करके, या चार में से एक माइनस करके किया है ना, तो यहां पांच में से भी आप एक माइनस करके मल्टीप्लाई कर सकते हो, चार से करोगे फिर चार से एक कम तीन, पांच से एक कम चार, तो पांच चौके बीस हो जाएगा। ये रहा सही जवाब। अब एक तरीका इसमें और भी लगा देते हैं बच्चे कि चार का स्क्वायर करोगे आप सोलह और चार को ही माइनस कर दिया तो बारह, ये पांच का स्क्वायर करोगे आप पच्चीस और पांच को आप माइनस कर दोगे तो भी बीस। ये तरीका भी लगा देते हैं। आंसर सही मिल गया, कोई से भी तरीके से मिल गया, सही आना चाहिए बस। चलो अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है आपका, पांच दो चार तीन एक, यानी कि पांच का रिलेशन इतनी बड़ी संख्या से बहुत मुश्किल है भाई बनाना, इतनी बड़ी संख्या से तो। रीजनिंग में कुछ भी मुश्किल नहीं है, कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, सब कुछ इंपॉर्टेंट है, तो आपके ऊपर इंपॉर्टेंट है आप कितना तैयारी करते हैं, कितना पढ़ाई करते हैं। अगर आप पढ़ाई करते हैं तो वो रिलेशन आसानी से बना दोगे, कोई कोई क्वेश्चन बड़ा नहीं है आपके लिए। पढ़ते नहीं हो तो भाई आप देखोगे तो घबरा जाओगे, पता नहीं क्या लॉजिक रहेगा, कैसे होगा ये। मैं आपसे कहूं कि अगर आप इन्हें आपस में जोड़ लो, दो और चार छह, छह और तीन नौ, नौ और एक दस, दस हो गया ना। अगर इस दस को आप दो से डिवाइड कर दें तो आपको पांच नहीं मिलेगा। आपने बाद वाली संख्या से पहली वाली बना ली, तो यहां भी बाद वाली संख्या से आप पहली वाली बना लोगे, बना लोगे कि नहीं? तो यहां पे आठ आ रहा है, तो कोई संख्या का योग सोलह रहा होगा और सोलह में आप दो से डिवाइड करेंगे तभी तो आठ आएगा। जैसे यहां दो से डिवाइड किया तो यहां भी दो से करोगे, दो से डिवाइड करोगे तभी तो आठ आएगा। तो संख्या का योग सोलह होगा, जैसे यहां दस था वैसे सोलह होगा। देख लो ऑप्शन में किसका योग सोलह है, सात आठ पंद्रह, पंद्रह दो सत्रह, ये तो सोलह से ज्यादा हो गया। एक और छह सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह में जोड़ेंगे पांच सोलह, बिल्कुल सही, इसका योग सोलह आ रहा है। और भी दूसरा चेक कर लो, सात और छह तेरह, दो पंद्रह, चार उन्नीस, ये गलत हो गया भाई। छह और सात तेरह, तेरह में चार जोड़ेंगे सत्रह, सत्रह तीन बीस, ये भी गलत, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है छह सौ दो हजार, छह सौ से सीधा दो हजार है, फिर बीच में मिसिंग नंबर है, फिर नौ हजार है। ध्यान लगाना, अगर मैं दो सौ का मल्टीप्लाई तीन से कर देता हूं तो छह सौ होगा, क्लियर। और यहां ध्यान लगाना, अगर मैं दो सौ का मल्टीप्लाई दस से कर देता हूं तो दो हजार होगा, ठीक है। यहां तो मिसिंग नंबर है तो यहां पे आ जाइए, पहले वाले में तीन से मल्टीप्लाई, बाद वाले में दस से मल्टीप्लाई, ठीक है, इतना क्लियर। तो यहां जो होगा वो मल्टीप्लाई तीन होगा और यहां मल्टीप्लाई दस होगा, इतना तो क्लियर है ना। तो मैं कौन सी संख्या रखूं जिसका मल्टीप्लाई दस से करने पे नौ हजार आ जाए, तो मैं नौ सौ रखूंगा, नौ सौ का मल्टीप्लाई दस से करूंगा तो नौ हजार हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं। तो यहां पे भी क्या करूंगा, जैसे दो सौ दो सौ था तो यहां नौ सौ नौ सौ हो जाएगा, यहां मल्टीप्लाई तीन रहेगा, पहले वाले में तीन, बाद वाले में दस, तो नौ सौ का मल्टीप्लाई तीन से कर दूं सत्ताईस सौ हो जाएगा। ये सब प्रैक्टिस के ऊपर है भाई। अगर आपने प्रैक्टिस अच्छी करी है, इन प्रश्नों की तैयारी करी है, पढ़ाई करी है वाकई में आपने मन लगा के, तो सब ये बाएं हाथ का खेल है आपका, कुछ भी क्वेश्चन कठिन नहीं है। सत्ताईस सौ सही जवाब है, आपने कर दिया होगा अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो, वरना सब क्वेश्चन मुश्किल है आपके लिए अगर आप पढ़ते नहीं हो तो। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, ये सात है और ये सतहत्तर है, दोनों ही जगह क्वेश्चन मार्क, सात सतहत्तर दोनों ही जगह क्वेश्चन मार्क। भाइयों अगर आप इस क्वेश्चन को खुद से करोगे तो सोचिए आपका प्रैक्टिस कितना अच्छा रहेगा।
अच्छा ही सवाल मैं आपके लिए लेकर आया हूं प्रैक्टिस के लिए, यानी कि होमवर्क के लिए। मुश्किल है तो थोड़ा सा समय लेके कर दो, अगर अभी कर रहे हो तो फटाफट से अपना अपना आंसर कमेंट कर दो, अपना अपना आंसर बता दो कि सर हमने जो किया है वो ये आंसर है, अपना अपना आंसर कमेंट कर दिया करें, ठीक है। ए बी सी डी ऐसे करके कमेंट कर दो, या फिर इन रेशियो को आप लिख के कमेंट कर दो कि ये आंसर है। अभी के अभी करोगे प्रैक्टिस, जब अभी करोगे तो आप अभी सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो वेट बिल्कुल भी ना करें, टाइम बिल्कुल भी ना लें, क्वेश्चन को मिल गया होमवर्क के लिए तुरंत करने में लग जाएं, और वीडियो को दोस्तों अधिक से अधिक शेयर और लाइक कर दें, बस हमारे लिए इतना काम जरूर कर दें, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।